Hello trader, this is VipulKumar from VR traders. Friends, आज हम सीखेंगे एक इंडिकेटर के बारे में जो कि बहुत ही फेमस और सिंपल यूज़ का इंडिकेटर है। इस इंडिकेटर के जो नाम है वो है supertrend indicator. फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये दिखा देता हूँ कि ये इंडिकेटर कैसा दिखता है, फिर उसके बाद हम आगे देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये इंडिकेटर कुछ इस तरीके से नज़र आ रहा होगा आप लोगों को। जैसे कि आप सभी को नज़र आ रहा है कि रेड कलर की लाइन है, इधर ये ग्रीन कलर की लाइन है। ये होता है जैसे जैसे ट्रेंड जो है, जो मार्केट जो है जब आपके नीचे की तरफ आएगी तो ये आपका रेड कलर जो है डाउन साइड में चलेगा। ये हमेशा चार्ट के पैरेलल ही चलता है। जब मार्केट अप साइड में जाती है तो ये ग्रीन कलर की लाइन चलती है, यानी बुलिश में ग्रीन होती है, बियरिश में रेड होती है। ये जो इंडिकेटर है ये हमें ट्रेंड के बारे में बताता है कि अप ट्रेंड चल रहा है या डाउन ट्रेंड चल रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, इसको हम यूज़ आजकल जो है लोगों ने अपने आप को इतना स्टैब्लिश कर लिया है, अपने आप को इतना एडवांस कर लिया है, अमेंडमेंट कर लिया अपने आप में कि भाई इस इंडिकेटर का यूज़ करके कि कब हमें बाय करना है, कब हमें सेल करना है, ये भी सीख लिया है। और ये जो supertrend indicator है ये क्लोजिंग कैंडल के अकॉर्डिंग इंडिकेट करता है, कैलकुलेशन करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को इसी के साथ साथ अब बताता हूँ कि भाई इस इंडिकेटर के अंदर हम टेक्निकली क्या होता है। तो फ्रेंड्स, इस इंडिकेटर के अंदर जो अपना कैलकुलेशन होती है वो किस तरीके से करता है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। हम लोग इसकी सेटिंग में जाते हैं तो हमें इनपुट्स के अंदर टाइम फ्रेम दिख रहा है, ATR length दिख रही है और फैक्टर दिख रहा है। ATR length का मतलब है average true range. Average true range का मतलब है कि भाई आप लोगों की एक एवरेज निकाली जाती है। इसके अंदर बाय डिफॉल्ट सेटिंग है मेरे में 10 की एवरेज लेंथ है और फैक्टर जो है वो 3 का है। हो सकता है आप लोगों के में 7 9 हो, 7 2 हो, 9 2 हो या 9 1 हो। तो आप लोग इसको 10 लेंथ और फैक्टर जो है 3 पे रखिएगा, क्योंकि ये जनरल यूज़ और कॉमनली यूज़ फैक्टर और सेटिंग है इसकी इंडिकेटर के अंदर। ये क्या करता है, हाई टू लो का एवरेज निकालता है कैंडल्स का। यानी कि मान लीजिए इसमें जैसे कि ये लिखा हुआ है 10 लेंथ, 10 कैंडल्स की ये एवरेज निकालेगा हाई टू लो के अंदर और उसको मल्टीप्लाई करेगा 3 से। ठीक है फ्रेंड्स, ताकि आप लोगों के लिए एक फैक्टर जो है वैल्यू निकल के आ जाए, एवरेज वैल्यू क्या है, उसके अकॉर्डिंग ये आप लोगों को बताता है कि भाई हमें किस तरीके का मोमेंटम आ रहा है ट्रेंड के अंदर, इसके अंदर।
और ये जो है आप लोग इसका कलर्स भी चेंज कर सकते हो, जैसे कि मेरे में अप ट्रेंड आएगा तो ग्रीन आएगा, डाउन ट्रेंड रहेगा तो रेड आएगा। आप इसको अपने अकॉर्डिंग भी सेटअप कर सकते हो, इस कलर को भी चेंज कर सकते हो। लेकिन मेरे में ये बाय डिफ़ॉल्ट है, सो मेरे को बहुत अच्छा लगा, मेरे को बाय डिफ़ॉल्ट मिला है। लेकिन अगर आप लोगों में नहीं है तो आप लोग इसको सेटिंग भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स मैंने इसको सेटअप करा हुआ है, बाय डिफ़ॉल्ट सेटअप मिला हुआ है। इसके जो है आप लोगों को कुछ बेनिफिट्स भी हैं और कुछ लॉसेज भी है। लेकिन बेनिफिट्स और लॉसेज बताने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ इसके अंदर, क्या ये एक्चुअल में काम करता है, ये जो इंडिकेटर है supertrend indicator काम करता भी है या नहीं करता। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं। मैं इसको वन डे के टाइम फ्रेम पे सेटअप कर रहा हूँ, आप भी सेटअप करके देख सकते हैं अलग अलग टाइम फ्रेम पे। और मैं आप लोगों को साथ ही साथ इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि भाई आप लोग अगर स्विंग ट्रेड करते हो तो सेटिंग कितने पे रखनी है सुपर ट्रेंड की, और अगर आप इंट्राडे करते हो तो उसमें क्या सेटिंग्स रखनी है, मैं आपको ये भी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को ये चेक करते हैं कि चलो ये इंडिकेटर काम करता भी है एक्चुअल में या नहीं करता। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैंने इसको वन डे पे सेट किया हुआ है। मान लीजिए ये देखिए, जैसे ही यहाँ पे इसमें चेंजमेंट आया, यानी कि इस रेड कलर की जो लाइन है इसको जिस टाइम भी कैंडल ने क्लोज किया इसके अपर एंड पे अप साइड में, उसी टाइम ट्रेंड ने अपने आप को कन्वर्ट कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मार्केट में चेंजमेंट आया, कैंडल ने अप साइड क्रॉस किया, उसी टाइम ये ट्रेंड बदल गया। फिर यहाँ पे मार्केट में डाउन साइड ओपनिंग हुई थी, गैप डाउन ओपनिंग हुई है उसी टाइम, क्योंकि ये रेड साइड के नीचे आया है, यानी कि ये ट्रेंड बदल गया। फिर यहाँ पे सेम यही हुआ, जैसे ही इस रेड लाइन को इसने अप साइड में क्लोजिंग दिखाया, यहाँ पे ये ट्रेंड बदल गया। इस तरीके से यहाँ पे ट्रेंड कन्वर्जन होता है इसके अंदर। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं क्या ये एक्चुअल में काम करता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्या हुआ, जैसे ही इसने रेड लाइन को क्रॉस किया कितना बढ़िया मोमेंटम आया। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही इसने ग्रीन लाइन को डाउन साइड में क्लोज दिया, यहाँ पे ट्रेंड चेंज हो गया। अभी हम इसकी मेजरमेंट भी देखते हैं कि भाई कितना हमें प्रॉफिटेबल है या नहीं है, वो भी हम इसमें चेक करेंगे। क्या ये अच्छा इंडिकेटर है, क्या हमें इसमें बार बार लॉसेस तो नहीं होते। फिर उसके बाद जैसे ही मार्केट ने इसको देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही ये लाइन को क्रॉस अप किया उसके बाद फिर दोबारा से ट्रेंड में कन्वर्जन आया। हमें ये कुछ चीज़ें देखनी होती है इसके अंदर। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है ये कन्वर्जन हुआ, यहाँ पे फिर अपसाइड का मोमेंटम आया, फिर दोबारा यहाँ पे क्लोजिंग आई, उसके बाद फिर दोबारा डाउन, सॉरी यहाँ पे क्लोजिंग आई, फिर ये दोबारा डाउन साइड का मोमेंटम आया, फिर यहाँ पे अपसाइड में क्लोजिंग आई, फिर ये अपसाइड का मोमेंटम आया। इस तरीके से चलता है। हम लोग इसको अलग अलग उससे भी देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को आगे भी दिखाता हूँ, ये सेम ऐसे ही वर्क करता है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि क्या ये एक्चुअल में वर्क कर रहा है। देखिए फ्रेंड्स, वैसे तो देखा जाए ये एक्चुअल में वर्क कर रहा है, लेकिन इसकी कुछ परसेंटेज आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। जैसे कि मान लीजिए ये हम देख रहे हैं मार्च के उसमें देखते हैं, तो चलिए अब हम देखते हैं अगर यहाँ से टोटल देखते हैं तो कितना प्रॉफिटेबल है या नहीं है ये। फ्रेंड्स ये आप लोगों का अप्रोक्सीमेट 5% की सेलिंग आई है ऑलमोस्ट। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही डाउन साइड में आया तो हमें सेल का सिग्नल मिला, डाउन साइड में जाने के बाद तो हमें 5% की ग्रो इनकम हुई है, यानी कि 5% का डाउनमेंट आया। और वो कितना टाइम पीरियड है, 39 बार्स, यानी ऑलमोस्ट 1 मंथ, 16 मार्च टू 17 में, यानी कि ऑलमोस्ट 2 मंथ के आसपास की बात है। आप लोगों को 2 महीने के अंदर अंदर 5% का प्रॉफिट आया इसके अंदर। इसने ये बता दिया यहाँ से यहाँ तक के सेल सिग्नल आ गया। जिस टाइम भी ये लाइन में कन्वर्जन होता है ना, वो आप लोगों को सिग्नल बताता है। अगर रेड लाइन ग्रीन में कन्वर्ट हो रही है तो यानी कि आपको बाय का सिग्नल मिला है, और ग्रीन लाइन अगर रेड में कन्वर्ट हो रही है तो आप लोगों को सेलिंग का सिग्नल मिला है। ये होता है इसके अंदर। ये सिर्फ एक इंडिकेटर देता है, इंडिकेशन दे रहा है। अभी हम आगे देखते हैं क्या इसमें हमारा स्टॉप लॉस हिट होता है या फिर हमारे को खाली प्रॉफिट्स होते हैं, वो भी हम चेक कर सकते हैं इसके अंदर। अलग अलग टाइम फ्रेम पे आप इसको सेटअप करके देखिए क्या ये एक्चुअल में वर्क कर रहा है। अब देखिए फ्रेंड, जैसे कि मैंने इसको 15 मिनट पे सेटअप किया हुआ है, ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे ये कंसोलिडेट करने लग गया, फिर इसने अपसाइड का गैप अप मोमेंटम दिखाया, फिर यहाँ पे ये दोबारा डाउन साइड में आया। ये कहने के लिए तो आप लोगों के लिए अपसाइड का मोमेंटम दिखा रहा है, लेकिन एक्चुअल में क्या ये अपसाइड का मोमेंटम है, क्योंकि यहाँ तो डाउन साइड की ट्रिगर मिल रही है इसके अंदर। अब फिर देखिए यहाँ पे जैसी ओपनिंग हुई, गैप डाउन ओपनिंग हुई थी, ये नेगेटिव में चलने लग गया। अब फिर उसके बाद नेक्स्ट डे सेम 28 को फिर दोबारा ये ओपनिंग हुई, इसमें रेड कैंडल को क्रॉस किया, उसके बाद ट्रेंड बदला, यहाँ से ही अपसाइड का मोमेंटम दिखाने लग गया। यानी कि आप लोग इसकी परसेंटेज भी देख सकते हैं कि एक्चुअल में परसेंटेजली हम लोगों को प्रॉफिटेबल है या लॉस में है। जैसे कि अब मैं इसको देखता हूँ, मान लीजिए यहाँ से देखते हैं हम यहाँ तक का 0.11%, यानी कि एक दिन में 0.11% का आप लोगों को प्रॉफिट आया इसके अंदर। अब अगले दिन की भी देखते हैं, अब हम इसमें ही सेम दोबारा तरीके से। अब जैसे कि ये देखिए यहाँ पे 2 दिन के अंदर अंदर आप लोगों को 1.64% का प्रॉफिट है। ट्रेंड बदलता है जब, ये देखिए फ्रेंड, इसमें लॉसेस भी होते हैं, हिट्स भी होते हैं। जैसे कि आप लोग का एसएल हिट होता है वो आप लोगों को परसेंटेज भी देखनी होती है, इसमें कितने परसेंट एसएल हिट होता है, यह नहीं भी होता है, तो वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। अब जैसे कि इसके अंदर ये देखिए यहाँ पे हमें दिखाया कि भाई यहाँ सेलिंग का सिग्नल है, लेकिन क्या एक्चुअल में ये सेलिंग सिग्नल था, क्योंकि यहाँ तो ये कंसोलिडेट करने लग रहा है। अब इसकी ज़रा हम कैलकुलेशन करें, यहाँ से दे रहे हैं, एक बार देखते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए अभी हम यहाँ से देख रहे हैं तो ये कितने परसेंट पे है, 1.52%, यानी हमारा जो प्रॉफिट हो रहा था 1.64% का था, और हमारा जो एसएल भी अगर हिट कर रहा है तो हमारा 1.52% है, यानी कि 0.08% का हमें प्रॉफिट है। 0.14, सॉरी फ्रेंड्स, 0.14 का प्रॉफिट है इसमें अभी भी, लेकिन वो हमारा एक्चुअल में प्रॉफिट थोड़ी हुआ, वो तो लॉस के बराबर हुआ हमारे लिए। इसीलिए फ्रेंड्स मैं आप लोगों को ये सजेस्ट करता हूँ कि भाई इस इंडिकेटर को आप कभी भी अकेले यूज़ मत करना। वो मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे यूज़ करना है। इसका एक बेनिफिट और है, वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। इसका बेनिफिट ये है कि भाई ये आप लोगों को एक चीज़ बता देता है कि भाई इसमें एसएल कहाँ प्लेस करना है। यह आप लोगों को बता सकता है कि भाई जैसे कि मान लीजिए अब यहाँ पे ये हमारा ट्रेंड बदला है, यानी इस कैंडल पे हमारा ट्रेंड ने कन्वर्ट किया है अपने आप को, ठीक है। जिस जगह ट्रेंड कन्वर्ट हुआ है हमें उससे एक ऊपर वाली कैंडल के जो ओपनिंग होगी ना, हाई होगा, उसके ऊपर अपना एसएल प्लेस करना है। यानी कि हमें इसके ऊपर अपना एसएल प्लेस करना है, जो ये लाइन जहाँ से भी ट्रांसमिट हो रही है, कन्वर्जन हो रहा है, उसके ठीक ऊपर। अब जैसे यहाँ पे कन्वर्ट हुआ, यहाँ पे ट्रेंड बदला है, ये रेड कलर में चेंज हुआ, यानी कि बियरिश ट्रेंड हुआ। अब इसने इस कैंडल पे अपने आप को चेंज किया है, यानी कि हमें जो एसएल लगाना है वो यहाँ इस लाइन से ऊपर लगाना है। अब ये एसएल कहाँ बनता है फ्रेंड्स, ये ऑलमोस्ट 36,000 के आसपास बन रहा है। इससे क्या होगा, हम लोगों को जो बीच में अगर बाई चांस मान लीजिए ये अपने आप को रीटेस्ट भी करता है तो आप लोगों का एसएल हिट होने से बच सकता है। और इसी के साथ साथ ये आप लोगों को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस में भी हेल्प करता है। अब जैसे जैसे ये ट्रेंड में डाउन साइड में जाएगा, आप लोग अपने आप को ट्रेल भी कर सकते हो अपने स्टॉप लॉसेस को। वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि भाई कैसे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को चेंजेस कर सकते हो। अब जैसे कि इस कैंडल के अंदर दिख रहा है आप लोगों को, ये पहले यहाँ बनाया इसने, यहाँ पे ट्रेंड बदला, फिर ये डाउन साइड में आया, उसके बाद दोबारा। अब आप लोगों ने क्या किया, अभी आपका एसएल यहाँ पे था, अब आप लोग अपना एसएल इससे नीचे ला सकते हो। फिर इसने आगे दोबारा डाउन साइड में दिखाया, उसके बाद फिर आप दोबारा अपना एसएल थोड़ा और नीचे ला सकते हो, अपने प्रीवियस कैंडल के हाई को अपना एसएल बना सकते हो। इस तरीके से आप लोगों का एसएल भी ट्रेल होता जाएगा। और जिस जगह पे आप लोगों का एसएल है, मान लीजिए यहाँ पे आप लोगों ने अपना एसएल लगा रखा है और ये बाय चांस इस जगह पे आके हिट कर देता है और अपने आप को क्लोज कर देता है, यहाँ ट्रेंड चेंज हो जाता है, तो आप लोगों का एसएल हिट होने की वजह से जो आप लोगों का अभी मान लीजिए 50,000 का प्रॉफिट चल रहा था, वो आप लोगों का एकदम ज़ीरो नहीं होगा, क्योंकि आपने अपना एसएल जो है यानी स्टॉप लॉस को आपने ट्रेल करा है। वो ट्रेल करने की वजह से आप लोगों का जो प्रॉफिट होगा वो 50,000 पूरा ना होके हो सकता है 40,000 हो, हो सकता है 45,000 हो, हो सकता है 47,000 हो, लेकिन आप लोगों को ज़ीरो बिल्कुल नहीं होगा। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का ये सबसे बड़ा फ़ायदा होता है।
और अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि भाई इस इंडिकेटर को आप लोगों को कभी भी सिंगल यूज़ नहीं करना है, इसके साथ हमेशा किसी दूसरे इंडिकेटर का यूज़ करना है। आप लोग चाहे तो RSI का भी यूज़ कर सकते हैं, मूविंग एवरेज का भी यूज़ कर सकते हैं। आप किसी भी दो इंडिकेटर का यानी एक एक्स्ट्रा इंडिकेटर को इसके साथ यूज़ करीजिएगा, कंप्रोमाइज़ कीजिएगा, उसके साथ कंपाइल कीजिएगा, उसके अकॉर्डिंग इसके अंदर अपने आप को फाइंड आउट कीजिएगा कि भाई क्या ये एक्चुअल में ब्रेकआउट सिग्नल है भी या नहीं है, कभी ये फेक ब्रेकआउट तो नहीं दिखा रहा जो supertrend indicator है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को इसको जो है मूविंग एवरेज के साथ यूज़ करना बताता हूँ। अब मैं आप लोगों को इसमें पहले मूविंग एवरेज सेटअप कर लेता हूँ एक बार। ये मैंने मूविंग एवरेज लगा लिया अपना। अब मूविंग एवरेज भी फ्रेंड्स इसके अंदर क्या है कि भी आप लोग अगर स्विंग ट्रेड करते हो तो इसके अंदर आप लोगों को किस तरीके की सेटिंग रखनी है, अगर आप इंट्राडे ट्रेड करते हो तो आप लोगों को किस तरीके की सेटिंग रखनी है, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताता हूँ। फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को बताता हूँ स्विंग ट्रेडर्स के लिए, यानी कि जो स्विंग ट्रेड करते हैं, अपनी पोजीशन को होल्ड करके चलते हैं, एक दिन, 4 हफ्ते, 3 हफ्ते, 5 महीने, इस तरीके से अपने आप की पोजीशन को जो होल्ड करके चलता है, मैं फ्रेंड्स उनके लिए बताता हूँ। अगर आप मूविंग एवरेज का यूज़ कर रहे हैं तो आप लोगों को सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, मूविंग एवरेज की जो लेंथ है उसको आपको 50 MA रखना है। आप लोगों को मूविंग एवरेज 50 पे यूज़ करनी है, ठीक है फ्रेंड्स। और जो टाइम फ्रेम है चार्ट का उसको 1 डे के टाइम फ्रेम पे रखना है, जो स्विंग ट्रेडर्स है उनके लिए है ये। अब ये काम कैसे करेगा वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। अब जैसे कि आप लोग देख रहे हैं ये चार्ट खोला है मैंने, 1 डे के टाइम फ्रेम के अंदर है। इसके अंदर क्या होगा, जैसे ये आपकी ब्लू कलर की जो लाइन दिख रही है आप लोगों को, एक मिनट, ये जो ब्लू कलर की लाइन है ये आपकी मूविंग एवरेज की लाइन है, यानी MA की लाइन है। और ये जो ग्रीन है ये आप लोगों की ग्रीन और रेड, ये आप लोगों की सुपर ट्रेंड की लाइन है। ग्रीन यानी कि बुलिश और रेड यानी कि बियरिश। ये आप लोग याद रखिएगा, मैंने वीडियो में स्टार्टिंग में भी बताया था कि भाई सुपर ट्रेंड के अंदर कौन कौन से कलर होते हैं। अगर ग्रीन कलर लाइन आ रही है तो आप लोगों का बुलिश ट्रेंड है, और अगर रेड कलर की आ रही है तो बियरिश ट्रेंड है। तो फ्रेंड्स अब हम देखते हैं अगर हम मूविंग एवरेज को इसके साथ यूज़ करते हैं। अब जैसे कि फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए सुपर ट्रेंड के अंदर यहाँ पे जो है आप लोगों का ट्रेंड कन्वर्ट हो गया, लेकिन अभी हमारा जो है मूविंग एवरेज के अंदर ट्रेंड कन्वर्ट के लिए हमें कंफर्मेशन नहीं मिली। वो क्यों नहीं मिली? क्योंकि जब तक आपका मूविंग एवरेज की लाइन को ये क्रॉस ओवर ना कर ले, जब तक आप इसके अंदर सेल नहीं कर सकते। हो सकता है ये यहाँ से फेक सिग्नल भी दिखा दे आप लोगों को, इसीलिए हम मूविंग एवरेज के जब वो नीचे आ जाएगा, यानी 50 मूविंग एवरेज के वो नीचे आ जाएगी, उसके बाद हम यहाँ से सेल एग्जीक्यूट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स जैसे ही वो मूविंग एवरेज के नीचे आया तो कितना बड़ा सेलिंग आया। आप लोगों ने अपने स्टॉप लॉस को भी ट्रेल किया होगा, पहले यहाँ होगा, फिर यहाँ होगा, फिर यहाँ होगा, उसके बाद आप लोग अपने स्टॉप लॉस को भी ट्रेल करते हुए आए होगे। जैसे जैसे आप लोगों ने स्टॉप लॉस को ट्रेल किया होगा, आप लोगों का प्रॉफिट भी हुआ होगा। ठीक उसी तरीके से जब हम बाइंग सिग्नल पे भी जाएंगे तो हमें वेट करेंगे, जैसे कि इसके अंदर अब देखिए यहाँ पे इसने यहाँ पे अपना ट्रेंड कन्वर्ट किया सुपर ट्रेंड के अंदर, और मूविंग एवरेज 50 मूविंग एवरेज के ये ऊपर है, तो इसका मतलब हम अपना बाइंग एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो इसके अंदर बाइंग एग्जीक्यूट जब करनी है जब मूविंग एवरेज 50 के ऊपर चल रहा हो ट्रेंड, यानी बार्स जो है आपकी मूविंग एवरेज 50 के ऊपर होगी तब आपको बाय करना है। और अगर मूविंग एवरेज 50 के नीचे है, मूविंग एवरेज 50 के नीचे अगर चार्ट रन कर रहा है तो आप लोगों को सेल करना है। ये इसके अंदर एक तरीका है स्विंग ट्रेडर्स के लिए वन डे के टाइम फ्रेम पे। चलिए अब हम इसकी जो है लेंथ और कैलकुलेशन भी देखते हैं, क्या ये एक्चुअल में वर्क कर रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अब जैसे ही यहाँ पे ये है, इस पोजीशन के ऊपर इसने अपना ट्रेंड बदला है, लेकिन हमें जब तक अपनी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करनी जब तक ये 50 मूविंग एवरेज के ऊपर की साइड हमें सिग्नल ना दे। इसने जिस तरीके से 50 मूविंग एवरेज के अप साइड में मोमेंटम दिखाया, हमें पता चला कि हमें यहाँ बाइंग करनी है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया मोमेंटम आया है, आप लोग देख सकते हो। एक बार यहाँ पे आप लोगों का ट्रेंड कन्वर्ट हुआ है, यानी कि आप लोगों का एसएल हिट हुआ होगा। अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं एक बार क्या हमें कितने रुपए का प्रॉफिट आया है, कितने रुपए का, कितना परसेंटेज अपसाइड मोमेंटम आया है। यहाँ से ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों को यहाँ से बताया था ना, यहाँ से लेके आप लोगों का यहाँ तक ये ऑलमोस्ट 77 बार्स है। 77 बार्स यानी कि लगभग लगभग आप लोगों का है 4 महीने के आसपास का है। ये 4 महीने में आप लोगों को 27% का प्रॉफिट आया है। और वहीं अगर मान लीजिए आपका एसएल हिट हुआ, आपको यहाँ सिग्नल मिला, लेकिन आप लोगों को यहाँ पे ट्रेड नहीं करना, क्योंकि जब तक कि हमारी 50 MA के नीचे की क्लोजिंग नहीं मिलेगी हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे। अब जैसे यहाँ 50 MA के नीचे क्लोजिंग आई, हम लोगों ने मान लीजिए यहाँ पे अपना ट्रेड ले लिया, ठीक है। अब हमने ट्रेड लिया, उसके बाद मार्केट ने जिस तरीके से अपना ओपनिंग दिखाया, यहाँ पे ट्रेंड कन्वर्ट हो गया फिर सुपर ट्रेंड के अंदर, लेकिन आप लोगों का लॉस कितना हुआ, एसएल हिट हुआ तो कितना परसेंट हुआ वो हम कैलकुलेट करते हैं, ज़रा देखते हैं। जैसे कि यहाँ ओनली 6.88% का SL, यानी आपका प्रॉफिट जो हुआ 27% का था और SL जो है 6% का SL hit हुआ है, यानी आप लोगों ने ऑलमोस्ट 20% का प्रॉफिट अर्न किया है। इस तरीके से इसके अंदर मिलती है। कई बार क्या होता है, ये देखिए फ्रेंड्स, ये आप लोगों को इस तरीके से रेंज बाउंड हो जाता है। इस रेंज बाउंड के अंदर जो है ये सबसे बड़ा रेंज बाउंड जब होता है ना, तो इसके अंदर फ़ायदा किन लोगों को होता है, जो राइटर लोग होते हैं वो इस तरीके की सिचुएशंस का फ़ायदा उठाते हैं। क्योंकि यहाँ पे क्या है, कई बार SL hit होते हैं हमारे। जब आप लोगों को मिला सिग्नल यहाँ पे बाय करने के लिए, आप सेलिंग करने के लिए आप लोगों ने सेल किया होगा, लेकिन आप लोगों का SL भी हिट होने से बचा होगा, क्योंकि आप लोगों का जो SL है वो इस लाइन के ऊपर है। इस वजह से आप लोगों का कितनी बार SL hit होने से बचा है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ जब तक ये लाइन के ऊपर आप लोगों का SL चल रहा है, आप लोग हिट होने से बच रहे हो। अब हम देखते हैं कि भाई अगर हम इंट्राडे ट्रेडर हैं तो हमें कितने टाइम फ्रेम पे इसको सेटअप करना है और हमारी मूविंग एवरेज की सेटिंग्स क्या होंगी और सुपर ट्रेंड की सेटिंग्स क्या होंगी। तो फ्रेंड्स, इसमें सुपर ट्रेंड की कोई सेटिंग में चेंजमेंट नहीं करना, सुपर ट्रेंड की सेटिंग सेम रहेगी। मल्टीप्लायर यानी फैक्टर 3 का रहेगा, ATR आप लोगों का यानी पीरियड जो कैंडल पीरियड है वो आप लोगों का 10 का रहेगा। लेकिन मूविंग एवरेज के अंदर आप लोगों का चेंजमेंट आएगा। जो मूविंग एवरेज है उसके अंदर अभी हम 50 लेंथ ले रहे थे, अब हमें इसकी लेंथ करनी होगी 200। 200 जैसी आप लेंथ अप करोगे उसके बाद आप लोगों को मिलेगा इंट्राडे ट्रेड करने के हिसाब से आप लोगों को 15 मिनट का टाइम फ्रेम सेट करना है चार्ट का। और जो मैं आप लोगों को अभी फ़िलहाल चार्ट दिखा रहा हूँ ये निफ्टी का चार्ट है। निफ्टी 50 का चार्ट के ऊपर मैंने आप लोगों को दिखाया है। आप लोग ये भी एक नोट कर लीजिए बात, जब आप बड़े टाइम फ्रेम में देखते हो तो मूविंग एवरेज जो है छोटा रहता है, उसकी मूविंग एवरेज 50 रहेगी। और अगर आप छोटे टाइम फ्रेम पे देख रहे हो तो उसका मूविंग एवरेज आप लोगों को बड़ा रखना है। अब देखते हैं हम इसको मूविंग एवरेज 200 यानी इंट्राडे के लिए 15 मिनट पे हम लोगों ने इसको सेटअप किया है। अब जैसे कि आप सभी को नज़र आ रहा है इस पोजीशन पे जो है हमारा ट्रेंड कन्वर्ट हुआ है। यहाँ से हम लोगों को एक बुलिश ट्रेंड मिला है, मार्केट ने अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, देखिए 2 दिन कंटिन्यू अपसाइड का मोमेंटम रहा। फिर उसके बाद लेकिन अभी इसके अंदर आप लोगों को बुलिश मोमेंटम तो नज़र आ रहा है, क्या ये 50 मूविंग एवरेज के अंदर बुलिश मोमेंटम है? जरा आप इसको देख के बताइएगा, बुलिश मोमेंटम है इसके अंदर? नहीं मिला। क्यों? क्योंकि अभी इसने जो है 200 मूविंग एवरेज के ऊपर की साइड हमें सिग्नल नहीं दिया, इस वजह से हम इसको बाइंग नहीं कर सकते। इसने अभी भी जो है हमें सेलिंग की ओर ही सिग्नल दिया है।
अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे जैसे ये 200 मूविंग एवरेज के नीचे है तो हम लोग इसका मतलब सेलिंग के लिए ही हम लोग चलना होगा। जब तक ये 200 मूविंग एवरेज के ऊपर नहीं जाएगा हम लोग बाइंग एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, क्योंकि हो सकता है जो सुपर ट्रेंड है उसने हमें फेक सिग्नल भी जनरेट किया हो। हो सकता है कि भाई ये एक्चुअल में वर्क भी कर रहा हो विदाउट RMI, यानी मूविंग एवरेज के या RSI के। कई बार क्या होता है ये वर्क भी कर जाता है, लेकिन हर ऑल टाइम वर्क नहीं करता। इसीलिए हम लोग किसी ना किसी दूसरे इंडिकेटर के साथ इसको कंपाइल करके यूज़ करते हैं। अब जैसे कि आप सभी को नज़र आ रहा है यहाँ पे अंदर आप लोगों का 200 मूविंग एवरेज के नीचे ही रन कर रही है कंटिन्यू, यानी सेलिंग के लिए ही अभी भी हमें कंटिन्यू सिग्नल मिला हुआ है। लेकिन जिस जगह पे इसने मूविंग एवरेज 200 को क्रॉस ओवर किया उस टाइम हम अपना बाइंग एग्जीक्यूट करते हैं और हमें देखिए अपसाइड का मोमेंटम मिला, कितना बड़ा अपसाइड का मोमेंटम है। अब इसकी परसेंटेज वैल्यू भी अगर कैलकुलेट करते हो, देखते हो कितना परसेंट का मोमेंटम आया है, तो वो भी हम देख सकते हैं। हमें यहाँ से देखना है अब इसका मोमेंटम कितना बड़ा था। ये आप लोगों का ऑलमोस्ट 1 डे 2 our का है, यानी कि लगभग लगभग सवा दिन के आसपास का है, और इसमें आप लोगों को 1.34% का प्रॉफिट आया है। इसी तरीके से हम और आगे भी देखते हैं, जब हमें मूविंग एवरेज ने सिग्नल दिया कि सेलिंग का सिग्नल है इंट्राडे के अंदर, तो इसके अंदर देखिए फ्रेंड, जिस टाइम भी मूविंग एवरेज 200 ने क्रॉस ओवर दिखाया, हमने यहाँ पे सेल एग्जीक्यूट किया और कितना बड़ा सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ हुआ है, यानी बियरिश मार्केट तैयार हुई हुई है। आप लोग देखिए कंटिन्यू बियरिश मार्केट चल रही है। अब भी मैं आप लोगों को छोटा करके दिखाता हूँ, देखिए आज भी कंटिन्यू बियरिश मार्केट चल रही है। अब हम इसका कैलकुलेशन करते हैं कि हमें कितने परसेंट के प्रॉफिट हुआ है जब ये बियरिश मार्केट में कन्वर्ट हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, 7.58% 12 दिन के अंदर अंदर बियरिश मोमेंटम दिखाया। इसने हमें कंफर्म कर दिया कि यहाँ से एक बियरिश मोमेंटम चल रहा है। अब आप लोग खुद देखिए इसमें SL ना के बराबर होगा, क्योंकि आप लोग जो SL hit होना था वो हो नहीं पाया, क्योंकि आप लोग का 200 मूविंग एवरेज के नीचे चल रहा है। जब तक 200 मूविंग एवरेज के ये ऊपर जाएगा नहीं, जब तक आप लोगों के लिए बुलिश सिग्नल नहीं मिलेगा। अब आप लोग समझ सकते हैं कि ये क्या इंडिकेटर है, supertrend indicator का हम यूज़ कैसे करते हैं और किस तरीके से करते हैं। मैं आप लोगों को एक बार रिवाइज़ करा देता हूं कि आज हमने इस पूरी वीडियो के अंदर क्या देखा और क्या सीखा। फ्रेंड्स, सबसे पहले हमने जाना कि भाई ये moving supertrend indicator use कैसे करते हैं और इसका यूज़ क्या है, हम लोग क्यों यूज़ करते हैं। और इसी के साथ साथ हमने ये भी जाना कि इसके अंदर बाइंग का सिग्नल कहाँ मिलता है, सेलिंग का सिग्नल कहाँ से मिलता है। और साथ ही साथ हमने इसका ये टेक्निकली भी सीखा कि भाई ये किस तरीके से बनता है और कैसे वर्क करता है। हमने इसमें स्टॉप लॉस लगाना सीखा, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करना सीखा, और मैंने इसी के साथ साथ आप लोगों को ये भी बताया कि भाई आप लोगों को इसके अकेले यूज़ नहीं करना है सुपर ट्रेंड को, साथ में किसी दूसरे इंडिकेटर का यूज़ करना है। और फिर मैंने आप लोगों को इसके अंदर दो इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशंस भी दिए कि भाई आप लोग अगर ट्रेड करते हो तो स्विंग ट्रेड में क्या टाइम सेटअप रखना है और इंट्राडे ट्रेड के अंदर क्या टाइम फ्रेम सेटअप्स रखने हैं। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखी, दोबारा ध्यान से इस वीडियो को शुरू से देखिएगा क्योंकि वो वीडियो के बीच में है। आप लोग अगर एक भी पॉइंट मिस कर जाते हो तो इस वीडियो के पूरी डिटेलिंग को मिस कर जाओगे, क्योंकि बीच में से ये वीडियो आप लोगों को समझ में नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में मैं आप लोगों के लिए एवरेज ट्रू वैल्यू रेंज क्या होती है उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा और साथ ही साथ रिस्क रिवॉर्ड रेशो के ऊपर भी वीडियो बना रखी है, वो आप लोगों को मिल जाएगी आने वाले दिनों में। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और जितना हो सके इसको शेयर कीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को आज भी नॉलेज की कमी है। जो नए लोग हैं, पुराने लोग हैं, कई बार क्या होता है हम लोग भूल जाते हैं, हम लोग भी इंसान ही हैं, इंसानों से ही गलती होती है। आप लोग जितना ज़्यादा इस वीडियो पे लाइक करोगे, शेयर करोगे, उतना ज़्यादा यूट्यूब एल्गोरिदम को भी पता चलेगा, वो उतने ज़्यादा लोगों के पास इसको शेयर करेगा। तो friends, thank you, see you soon for till next video.